नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस नई वीडियो में हम आपको गेहूं की दो सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। किसान भाइयों, गेहूं की बुआई का समय नज़दीक आ चुका है। बहुत सारे किसान भाई गेहूं की एक ऐसी वैरायटी को लगाना चाहते हैं जो सबसे ज़्यादा अधिक पैदावार निकाल कर देती हो। आज की इस वीडियो में हम आपको गेहूं की जिन दो वैरायटियों के बारे में जानकारी देने वाले हैं, यह भारत की सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटियों में से एक मानी जाती है। किसान भाइयों, अगर आप भी गेहूं की सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटी को लगाना चाहते हैं तो आज की हमारी इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको इन गेहूं की वैरायटियों के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि यह कितने दिन में पककर तैयार हो जाती हैं, इनकी पैदावार कितनी है, बीज दर आपको कितना लेना है, बुआई कब करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आपको ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वह सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर करते हैं। किसान भाइयों, आज की हमारी जो गेहूं की सबसे पहली वैरायटी है, इसका नाम है Dbw-327। यह एक गेहूं की ऐसी किस्म है जो सबसे ज़्यादा अधिक पैदावार देने में सक्षम है। इस वैरायटी में बहुत सारी अनगिनत विशेषताएं पाई जाती हैं। आज की इस वीडियो में हम एक एक करके इन सभी विशेषताओं के ऊपर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे किसान भाइयों इस वैरायटी की फसल अवधि के बारे में। गेहूं की यह किस्म एक सौ तिरपन से लेकर एक सौ छप्पन दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है। गेहूं की यह वैरायटी लगभग लगभग डेढ़ सौ दिन के अंदर कटाई के लिए तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, गेहूं की इस किस्म में सत्तानवे या अट्ठानवे दिनों पर बालियां निकलना शुरू हो जाती हैं। इसके अंदर जो बालियां निकलती हैं वह काफ़ी लंबी होती हैं और इसकी बालियों में अधिक से अधिक मात्रा में आपको गेहूं के दाने भी देखने को मिलते हैं। किसान भाइयों, अगर हम बात करें बालियों की लंबाई के बारे में तो बालियों की लंबाई 12 से 15 सेंटीमीटर तक करीब करीब देखने को पाई जाती है। इसका जो पौधा होता है उसकी लंबाई 90 से 100 सेंटीमीटर के बीच में देखने को मिलती है। चलिए अब बात करते हैं कि आप इस वैरायटी की बुआई कब से लेकर कब तक कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस गेहूं की वैरायटी का बुआई का जो उचित समय है वह 20 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक माना जाता है। अगर हम बात करें बीज दर के बारे में तो आपको एक एकड़ खेत की बुआई के लिए 40 किलोग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है। किसान भाइयों, जब आप इस गेहूं की वैरायटी की बुआई करने जा रहे हैं तो अपने बीज को उपचारित जरूर कर लें। अब हम बात करेंगे किसान भाइयों इस वैरायटी में कलमों की संख्या के बारे में। इस वैरायटी में आपको 8 से 10 कलले देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बात करें कि आप इस वैरायटी की खेती किन किन राज्यों में कर सकते हैं तो किसान भाइयों पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, इसके अलावा झारखंड, छत्तीसगढ़, इन तमाम राज्यों में आप इस वैरायटी की खेती कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी में आपको ज़्यादा सिंचाई करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है या कम पानी वाले क्षेत्रों में भी अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। जैसे कि अगर आपके एरिया में सिंचाई का साधन अच्छे तरीके से नहीं उपलब्ध है तो आप तीन से चार सिंचाई के करके भी इस वैरायटी की खेती कर सकते हैं। वैरायटी में किसान भाइयों, बीमारियों और रोगों के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशीलता पाई जाती है। साथ में इस वैरायटी में एक और ख़ास बात है कि यह अधिक से अधिक मात्रा में गर्मी को भी सह सकती है। किसान भाइयों, इस किस्म में आपको अधिक से अधिक मात्रा में पैदावार देखने को मिलती है। अगर हम बात करें इस वैरायटी के औसतन उत्पादन के बारे में तो यह वैरायटी आपको 70 से 80 कुंटल प्रति हेक्टेयर का उत्पादन निकाल कर देती है। और अगर हम एकड़ के बारे में बात करें तो 31 से 34 कुंटल प्रति एकड़ का उत्पादन निकाल कर देती है। इस वैरायटी को आप लगभग सभी प्रकार के राज्यों में लगा सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी में आपको करनाल बंट एवं पीला और भूरा रेतुआ के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशीलता देखने को मिलती है। किसान भाइयों, आज की हमारी जो गेहूं की दूसरी वैरायटी है, यह गेहूं की एक नई किस्म है और इसका नाम है WH 1270। यह जो गेहूं की किस्म है बहुत ही अच्छी किस्म मानी जाती है और इसकी पैदावार भी काफ़ी अधिक होती है। किसान भाइयों, इस वैरायटी में भी आपको बहुत सारी विशेषताएं देखने को मिलती हैं। बहुत सारे किसान भाई पिछले साल इस वैरायटी को लगाए थे और उन्हें काफ़ी बढ़िया और अच्छा परिणाम देखने को मिला था। उन किसान भाइयों ने बताया कि सर, इस वैरायटी को इस बार आप किसान भाइयों को बोलिए लगाने के लिए, क्योंकि इस वैरायटी ने काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर दिया है और इसकी रोटियां भी खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगती हैं। किसान भाइयों, चलिए अब बात करते हैं इस वैरायटी की फसल अवधि के बारे में। गेहूं की यह किस्म एक सौ छप्पन दिनों के अंदर पककर तैयार हो जाती है। गेहूं की इस वैरायटी की जो फसल अवधि होती है वह डेढ़ सौ दिन से लेकर एक सौ छप्पन दिन के तक होती है। यह इतने दिनों के अंदर अंदर कटाई के लिए तैयार हो जाती है। इस किस्म में किसान भाइयों, करनाल बंट एवं पीला भूरा रेतुआ के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशीलता और प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है। किसान भाइयों, इस किस्म की बुआई आप अगैती और पिछैती दोनों तरीके से कर सकते हैं। अगैती बुआई का जो उचित समय माना जाता है वह पाँच अक्टूबर से लेकर पाँच नवंबर तक और पिछैती बुआई किसान भाइयों आप इसकी दस से पंद्रह दिसंबर तक कर सकते हैं। अगर हम बात करें बीज दर के बारे में तो किसान भाइयों, बीज दर आपको लेना है पैंतीस से चालीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। किसान भाइयों, गेहूं की इस वैरायटी में आपको अधिक से अधिक मात्रा में कल्लों का फुटाव भी देखने को मिलता है। इसके एक पौधे की जो लंबाई होती है वह लगभग लगभग सौ सेंटीमीटर देखने को, तक देखने को मिलती है। किसान भाइयों, इसका जो तना होता है वह काफ़ी मजबूत होता है, जिससे खराब मौसम पर इसके जो पौधे होते हैं वह गिरते नहीं हैं। इस किस्म में रोगों से लड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा सहनशीलता पाई जाती है। किसान भाइयों, इसकी जो उत्पादन क्षमता है वह भी काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर हम बात करें इसके औसतन उत्पादन के बारे में तो गेहूं की यह वैरायटी आपको 50 से 60 कुंटल प्रति हेक्टेयर का उत्पादन निकाल कर देती है और एक एकड़ में बात करें तो 25 से 28 कुंटल प्रति एकड़ का उत्पादन निकाल कर देती है। किसान भाइयों, इस वैरायटी में वैसे तो बहुत सारी खास बातें हैं, अगर आप इस वैरायटी को लगाएंगे तो आपको निश्चित रूप से काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें कि आप इस वैरायटी की खेती किन किन राज्यों में कर सकते हैं, तो किसान भाइयों यह वैरायटी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ इन तमाम राज्यों के लिए जैसे कि पंजाब, हरियाणा के लिए काफ़ी बढ़िया और उपयुक्त मानी जाती है। अगर किसान भाइयों हम बात करें सिंचाई के बारे में तो दो से तीन सिंचाई तक आप इस वैरायटी की खेती ले सकते हैं। किसान भाइयों काफ़ी बढ़िया और अच्छी गेहूं की वैरायटी है। इसकी रोटियां भी खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगती हैं। बहुत सारे किसान भाइयों ने बताया कि इसका जो दाना होता है काफ़ी चमकदार होता है और बड़ा होता है, जिससे मार्केट में जब वह बेचने जाते हैं तो उन्हें काफ़ी अधिक मात्रा में रेट भी देखने को मिलता है। किसान भाइयों, आपको अगर आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप किसी अन्य वैरायटी के बारे में जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर पूछें।